Hello students, my name Jagmendra, lecturer physics, government girls polytechnic Badalpur. आज हम कोविड नाइन्टीन में शिक्षा को बिना बाधित हुए बड़े ही ध्यान से और स्टेप बाय स्टेप हम पढ़ेंगे। आज हम नए सत्र की शुरुआत करते हुए प्रथम यूनिट फिजिक्स फर्स्ट की यूनिट एंड dimension. आप जानते हैं कि physics, physics is the branch of science in which study nature and natural phenomena. हम उसमें प्रकृति के जो नियम हैं उनकी स्टडी करते हैं। जैसे पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है। किसी भी बॉडी को आप ऊपर फेंके वो हमेशा नीचे आती है, किसी से टकराएँ तो वो रिफ्लेक्ट होती है। तो ये सब जो सब फिनोमिना है इसकी स्टडी हम फिजिक्स में करते हैं। अब हमारी इसी में यूनिट है, यूनिट एंड dimension. क्या है? Unit and dimension, unit and dimension. इसमें हम जैसे कोई बॉडी ऊपर से गिरती है तो उसमें कितनी हाइट से गिरती है, कितना मास होता है, कितना उस पर बल लगता है, तो ये सब स्टडी हम सभी का हम क्या करते हैं, मेजरमेंट। तो मेजरमेंट फिजिक्स में बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, इसलिए हम कह भी सकते हैं physics is a science of measurement. Physics, physics is a science of, science of measurement, of measurement, science of measurement, measurement. तो मेजरमेंट हम करते हैं तो इसमें करने के लिए तो पहले हम फिजिकल क्वांटिटीज, क्या होता है, फिजिकल क्वांटिटीज। अब हम स्टार्ट करेंगे फिजिकल Physical quantity, physical भौतिक राशि, इसी को बोलते हैं हिंदी में भौतिक राशि। क्या बोलते हैं? भौतिक राशि, फिजिकल क्वांटिटीज, भौतिक राशि। तो ये क्या होता है? देखिए, a physical quantity is a quantity in physics, in physics that can be measured, can be measured. भौतिकी के अंतर्गत कोई भी मापी गई राशि भौतिक राशि या फिजिकल क्वांटिटीज कहलाती है। भौतिकी के अंतर्गत कोई भी मापी गई राशि भौतिक राशि या फिजिकल क्वांटिटीज कहलाती है। यानी कि जिस फिजिक्स के अंदर, यानी कि जिसका भी हम मेजरमेंट कर रहे हैं, मैंने हमें ऊपर ही बताया है कि measurement, physics is a science of measurement. तो फिजिक्स में जिन राशियों का मेजरमेंट किया जाता है उनको हम फिजिकल क्वांटिटीज या भौतिक राशियां कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मास है, फोर्स है, टाइम है, वेलोसिटी है, मोमेंटम है, करंट है, इलेक्ट्रिक फील्ड है, मैग्नेटिक फील्ड है, टॉर्क है, ये सभी क्या हैं? भौतिक राशि, क्योंकि इनका फिजिक्स में सभी का क्या जाता है? मेजरमेंट किया जाता है। तो ये सब क्या है? भौतिक राशि। तो इन भौतिक राशियों को मेजर करने के लिए एक सिस्टम है। तो उसमें पहले आता है आपका यूनिट। क्या आता है? यूनिट। क्या है? यूनिट। इसको बोलते हैं हम मात्रक। क्या बोलते हैं? मात्रक। तो इसमें क्या है? A fixed amount of a fix amount और ए फिक्स अमाउंट और नंबर, फिक्स अमाउंट और number used as a standard use as a standard of measurement, measurement is called unit. यानी कि किसी भी फिक्स अमाउंट को या नंबर को यूज करते हैं और एक स्टैंडर्ड है मेजरमेंट करने का, उसको हम क्या बोलते हैं, मात्रक या यूनिट। यानी किसी भौतिक राशि का मात्रक एक मानक या स्टैंडर्ड होता है। किसी भौतिक राशि का मानक मानक किसी भौतिक राशि का मानक या इसी को बोलेंगे हम स्टैंडर्ड। स्टैंडर्ड किसी भौतिक राशि का मानक स्टैंडर्ड ही मात्रक है। स्टैंडर्ड ही क्या है, मात्रक है, मात्रक है। किसी भौतिक राशि का स्टैंडर्ड ही मात्रक है। जैसे, जैसे Q बराबर एन यू, Q बराबर एन यू। Q क्या है यहाँ पर, Q is equal to P H Y S I physical quantity, physical quantity. N numerical value है, क्या है? न्यूमेरिकल वैल्यू। You unit है उसकी, क्या है? यूनिट। जैसे आप लिखेंगे मीटर तो कितने मीटर, आप लिखेंगे वेलोसिटी तो कितनी वेलोसिटी, जैसे v लिखेंगे हम, वेलोसिटी लिखेंगे हम टू मीटर पर सेकंड, है ना। तो ये तो है उसकी न्यूमेरिकल वैल्यू, क्या है? न्यूमेरिकल वैल्यू एन, और ये है उसकी यूनिट, और v है आपका physical quantity Q, physical quantity Q। जैसे लेंथ है, क्या है? Length, L E N G T H, length बराबर है आपकी टू मीटर, तो टू न्यूमेरिक, न्यूमेरिकल वैल्यू है, टू क्या है आपकी न्यूमेरिकल वैल्यू, और एम क्या है? यूनिट, एम क्या है? यूनिट, और लेंथ क्या है आपकी? क्यू, मतलब फिजिकल क्वांटिटीज। तो इस तरह से हम किसी भी फिजिकल क्वांटिटीज का क्या करते हैं? मेजरमेंट करते हैं। क्या करते हैं? मेजरमेंट। अब यूनिट को समझने के लिए यूनिट सिस्टम है, क्या है? Unit system. Unit system क्या है? यूनिट सिस्टम्स, इसमें हमारा है एक एम के एस, दूसरा है सी जी एस, ठीक है, और तीसरा S I system, S I systems क्या है? S I system, S I system, इसी को बोलते हैं हम इंटरनेशनल सिस्टम, इंटरनेशनल सिस्टम। इस इंटरनेशनल सिस्टम एम के एस क्या है? एम के एस। एम के एस का मतलब मीटर, किलोग्राम, सेकंड। सीजीएस में क्या है? सेंटीमीटर, ग्राम, सेकंड। यानी कि हम लेंथ लेंगे मीटर में लेंगे एम के एस में, मास लेंगे किलोग्राम में लेंगे और समय लेंगे सेकंड में। सीजीएस में क्या है? लेंथ को हम सेंटीमीटर में लेंगे लंबाई को, और मास को हम हमेशा ग्राम में लेंगे और टाइम को सेकंड। फिर इसमें एसआई सिस्टम, तो एसआई सिस्टम में क्या है इन दिस, इसमें सात फंडामेंटल यूनिट्स हैं। क्या है? Seven, seven fundamental units, fundamental units हैं और टू सप्लीमेंट्री, क्या है? Supplementary unit, supplementary fundamental unit और या physical quantities, supplementary fundamental physical quantities. ठीक है, ऐसे ही सेवन फंडामेंटल यूनिट्स हैं और या फिजिकल क्वांटिटीज, फिजिकल क्वांटिटीज कितनी है? फिजिकल क्वांटिटीज। तो इन्हीं सबसे आगे हम जितनी भी अदर यूनिट्स होती हैं इन्हीं से ड्राइव करते हैं। अब स-, अब इसमें सेवन फंडामेंटल यूनिट्स को पढ़ेंगे, या फिजिकल क्वांटिटीज को और सप्लीमेंट्री को। तो सबसे पहले हम fundamental, fundamental physical quantities and units. तो they are not depend upon any other units. They, ये क्या है?
They are, they are not depend, they are not dependent, they are not dependent upon any other units. They are not dependent upon any other units. यानी कि ये किसी पर डिपेंड नहीं करती, यानी कि मूल है, इनसे सब उत्पन्न हुए हैं, ये उनसे नहीं हुई। तो ये क्या है? इंडिपेंडेंट है, मतलब ये किसी पर डिपेंड नहीं करती। जितनी भी ऑल अदर, जितनी भी अदर्स यूनिट्स हैं वो सब इन्हीं से क्या होती हैं? ड्राइव होती हैं। And all other units are derived, are derived from them. जितनी भी होंगी और वो इन सभी से ड्राइव्ड होंगी। तो they are not depend upon any other units and all other units are derived from them या डिपेंड ऑन देम। इन पे क्या करेंगे वो निर्भर होंगी। अब इसी में जैसे fundamental, fundamental, fundamental physical is fundamental, fundamental units, fundamental units और सिंबल्स, है ना, यूनिट्स सिंबल्स। जैसे पहली फंडा हमारी फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज है length, L E N G T H, length. इसकी यूनिट होती है मीटर।
क्या होती है? मीटर। इसका सिंबल है एम। क्या है? एम। दूसरी फ़िज़िकल क्वांटिटीज है फंडामेंटल, ये सब फंडामेंटल फ़िज़िकल क्वांटिटीज हम लिख रहे हैं। ये किसी पे डिपेंड नहीं है, जितनी भी अदर फ़िज़िकल क्वांटिटीज होंगी वो सब इन पर डिपेंड होगी। वो क्या होगी? सब इन पर डिपेंड। जैसे मास, दूसरी है मास, इसका फंडामेंटल यूनिट्स है किलोग्राम। क्या है? किलोग्राम। और इसका सिंबल है केजी। क्या है? केजी। तीसरी है आपका टाइम। क्या है? टाइम। टाइम का फंडामेंटल यूनिट्स है सेकंड, और इसको हम स्मॉल एस से डिनोट करते हैं। चौथा है आपकी इलेक्ट्रिक करंट। इलेक्ट्रिक करंट, इसको हम यूनिट इसकी है एम्पियर, और इसको कैपिटल ए से हम डिनोट करते हैं सिंबल इसका। फिफ्थ है आपकी टेम्परेचर। टेम्परेचर क्या है? टेम्परेचर। फिफ्थ क्या है? टेम्परेचर। इसको हम केल्विन, किससे? केल्विन से, और इसका सिंबल होता है के। सिक्स है आपकी लुमिनियस इंटेंसिटी। लुमिनियस इंटेंसिटी क्या है? लुमिनियस इंटेंसिटी। इसको हम, इसका फंडामेंटल जो यूनिट्स होती है वो कैंडेला। क्या होती है? कैंडेला। और इसको हम सिंबल डिनोट करते हैं कैपिटल सी और।